सुप्रभात बच्चों, मैं Rashmi Sharma, bright scholar, senior secondary school में हिंदी विषय की अध्यापिका, डिजिटल लर्निंग में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आपकी हिंदी की पाठ्य पुस्तक का प्रथम पाठ का नाम है जमी को जादू आता है और इस कविता के कवि गुलजार हैं। गुलजार के जीवन परिचय का हम अध्ययन कर चुके हैं। आज हम कविता का अध्ययन करेंगे। कविता का नाम जमी को जादू आता है। कविता का अध्ययन करने से पहले बच्चों, जादू शब्द का अर्थ जानना जरूरी है। जादू, जब कोई कार्य साधारण रूप से ना करके चमत्कार के रूप में किया जाए, उसे जादू कहते हैं। बच्चों, आपने देखा होगा, जब जादूगर कोई खेल दिखाता है तो वह क्या करता है? आपकी आँखों के सामने देखते ही देखते वस्तुओं को गायब कर देता है। इसे जादू कहते हैं। अब हम कविता का अध्ययन। ये मेरे बाग की मिट्टी में कुछ तो है, ये जादुई जमी है क्या? जमी को जादू आता है। यहाँ पर कवि अपने बाग में उगे हुए विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों को देखता है तो उसके मन में एक प्रश्न उठता है, क्या ये जमी जादुई है या फिर इस जमी को जादू करना आता है, जिसके कारण जो है उसकी बाग की मिट्टी में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे उगे हुए हैं। अगर अमरूद बीजूं मैं तो ये अमरूद देती है, अगर जामुन की गुठली डालूं तो जामुन भी देती है, करेला तो करेला, नींबू तो नींबू। सबसे पहले गुठली शब्द का अर्थ जानना जरूरी है। गुठली का अर्थ होता है फलों के बीच का सख्त भाग। जैसे आप फल खाते हैं, फल में आपने देखा होगा आम खाते हो आप, जामुन खाते हो, तो आम, जामुन इन फलों में बीच में एक सख्त भाग होता है और वह सख्त भाग गुठली कहलाता है। अब कवि कहता है, अगर अमरूद बीजू में तो ये अमरूद देती है, कि वह इस धरती पर जिस भी फल के बीज बोता है उसे उसी फल की प्राप्ति होती है। जैसे उसने अमरूद के बीज बोए तो उसे अमरूद की प्राप्ति हुई। अगर जामुन की गुठली डालूं तो जामुन भी देती है। जब उसने जामुन की गुठली बोई तो उसे जामुन की प्राप्ति हुई।
करेला तो करेला, नींबू तो नींबू। उसने जब करेले के बीज बोए तो उसे करेले की प्राप्ति और नींबू के बीज बोए तो नींबू की प्राप्ति हुई। इन सब क्रियाओं को देखकर कवि ने कहा कि उसने जब भी जिस भी फल के बीज बोए हैं, उसे उसी फल की प्राप्ति हुई है, जिसके कारण कवि को ऐसा लगता है कि शायद इस जमीन को जादू करना आता है, जिसके कारण उसे उसी फल की प्राप्ति होती है जो वह बीज बोता है। अगर मैं फूल मांगू तो गुलाबी फूल देती है। मैं जो रंग दूँ उसे वो रंग देती है। यहाँ कवि कहता है कि मैं इस धरती से जिस रंग के फूल मांगू, मुझे उसी रंग के फूल देती है। अगर मैं इस धरती से गुलाबी रंग के फूल माँगता हूँ तो मुझे गुलाबी फूल की प्राप्ति होती है। अगर किसी और रंग के फूल माँगता हूँ तो मुझे उसी रंग के फूल मिलते हैं। अर्थात जो रंग मैं चाहता हूँ, मुझे उसी रंग के फूलों की प्राप्ति हो रही है। आपने बच्चों देखा होगा, विभिन्न प्रकार के फूल विभिन्न रंगों में होते हैं, जैसे लाल, पीला, गुलाबी। तो कभी कोई देखकर आश्चर्य होता है कि ये रंग कहाँ से आए हैं। ये सारे रंग क्या उसने कहीं नीचे छुपा रखे हैं मिट्टी में? इन रंगों को देखकर कवि को ऐसा लगता है जैसे उसने ये सारे रंग अपने अंदर छिपा रखे हैं, जिसके कारण उसने जिस रंग के फूल की मांग की, उसे उसी रंग के फूल की प्राप्ति हुई। बहुत खोदा मगर कुछ भी नहीं निकला। जमी को जादू आता है। कवि ने अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए धरती को बहुत खोदा, मिट्टी को बहुत खोदा, शायद कुछ उसे मिले, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिला। तो ऐसा होने पर कवि को ऐसा लगा शायद इस जमी को जादू करना आता है, जिसके कारण उसने जिस रंग के फूल मांगे उसे उसी रंग के फूल की प्राप्ति हुई। बच्चों, आपके मन में भी प्रश्न उठ रहा होगा, क्या वास्तव में ऐसा होता है? जमीन में जादू है? क्या ऐसा है? बच्चों, वास्तव में ये रंग फूलों के बीजों में छिपे होते हैं, ना कि मिट्टी में। आप जिस रंग का फूल चाहते हैं, आप उसी के बीज बोएँगे तो आपको उसी रंग के फूल की प्राप्ति होगी।